Hare Krishna Hare Krishna, welcome you all in the class. तो आज की क्लास में आप सभी वैष्णव का बहुत बहुत स्वागत है। तो होप आप सब अच्छे से होंगे। तो एनओडी यानी नेक्टर ऑफ डिवोशन हमने कंप्लीट की भक्ति रसामृत सिंधु श्रीपाद रूप गोस्वामी की। उसके बाद हमने भक्ति रसामृत सिंधु बिंदु जो टीका है विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर की, वो हमने कंप्लीट की, राइट। आज हम नए बुक शुरू कर रहे हैं, वो है श्री मनः शिक्षा। श्री मनः शिक्षा जो है श्री तो श्री रघुनाथ गोस्वामी जी के द्वारा ये भी रचित है और बहुत ही सुंदर बुक है। इस बुक में ये बताया गया है कि किस तरह से भक्त को अपने मन को जो शिक्षा देनी चाहिए ताकि वो शुद्ध भक्ति कर सके और भगवान कृष्ण में राग उत्पन्न करके कृष्ण प्रेम प्राप्त कर सके। तो आप जानते हैं रघुनाथ दास गोस्वामी जो है वो प्रयोजन आचार्य हैं हमारे, है ना। प्रयोजन मतलब होता है लक्ष्य, लक्ष्य यानी कृष्ण प्रेम है हमारा, है ना। तो उसके जो आचार्य हैं वो कौन है? श्री रघुनाथ दास गोस्वामी, है ना। और डीटीज कौन है? प्रयोजन आचार्य के डीटीज, प्रयोजन के डीटीज कौन है? श्री श्री राधा गोपीनाथ। हाँ ठीक है। तो इस बुक को हम लोग इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि ये बुक जो है हमें ये थोड़ा सा गाइडलाइन देगा कि हम किस तरह से भगवान की शुद्ध भक्ति कर सकते हैं और इसमें जो मन है वो हमारा किस तरह से आ, मित्र बन सकता है ताकि हम भगवान की शुद्ध भक्ति कर सकें। तो हालांकि ये बुक काफी हाई लेवल की है और मेरे तो बिल्कुल स्टैंडर्ड का नहीं है, न तो मेरी कोई पात्रता है। तो हम लोग शॉर्ट में इसको पढ़ने की कोशिश करेंगे। और इसी पर भक्ति विनोद ठाकुर जो हैं उन्होंने, श्री भक्ति विनोद ठाकुर ने इस पर जो कमेंट्री दी है भजन दर्पण, है ना, उसको भी हम लेंगे। और फिर उन्होंने जो भक्ति विनोद ठाकुर ने जो इसी इन्हीं श्लोकास के ऊपर वैष्णव भजन लिखे हैं वो भी हम देखेंगे ताकि इसके भाव को हम समझ सकें, ठीक है। तो हालांकि ये कार्य के लिए बहुत शक्ति की आवश्यकता है, तो हम आप सभी वैष्णव के चरणों में प्रार्थना करते हैं कि कृपा करके आप मुझे आशीर्वाद दीजिए ताकि हम इनको थोड़ा सा समझने की कोशिश कर सकें। नमो ओम विष्णु पादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामी निति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे। प्रेम से कहो जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
तो श्री मनः शिक्षा पर आ, उर्मिला माता जी ने भी बहुत सुंदर बुक जो है वो पब्लिश की है और उसमें सचिनंदन महाराज और शिवराम महाराज और एक और महाराज हैं उनके साथ में है, उन लोगों ने मिलकर कि मनः शिक्षा पर पूरी कमेंट्री तैयार की है। और उन्होंने भक्ति विनोद ठाकुर की जो भजन दर्पण है उसको भी लिया है और साथ में वैष्णव सॉन्ग को भी एक्सप्लेन किया है। उसके बाद हर महाराज ने भी जो है, शिवराम महाराज ने, सचिनंदन महाराज ने, उर्मिला माता जी ने और भक्ति विज्ञान महाराज ने इस पर अपनी अपनी कमेंट्री भी दी है, जिससे कि इस श्लोकों को समझने में और मदद मिलती है। तो आप लोग वो जो बुक है उर्मिला माता जी की वो कंसिडर कर सकते हैं। It is a very wonderful book. और दूसरी जो सिंपल हिंदी में है, जो हिंदी भाषा में लिखी है, वो है मनः शिक्षा, है ना, नारायण गोस्वामी के द्वारा। श्री नारायण गोस्वामी जी हैं, उन्होंने शायद इस बुक को किया है, है ना, नारायण गोस्वामी। तो इसलिए ये जो बुक है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है और भक्तों के लिए जो आगे भक्ति में डेवलपमेंट करना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छी बात है। इसमें का, काफी आपको गुही पॉइंट्स मिलेंगे जो कि आपको अच्छी चीजें एक्सप्लेन करेंगे, है ना। ठीक है, तो आइए हम पढ़ते हैं। तो श्री मनः शिक्षा, जैसा कि आप सब जानते हैं, मनः शिक्षा श्रीपाद जो रघुनाथ दास गोस्वामी जी हैं उन्होंने बारह श्लोकास दिए हैं, अपने मन को शिक्षा दिया है, है ना, कि कैसे वो भगवान के चरण कमरों में लगे। तो ये जो श्लोक है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इनको अगर हम समझेंगे तो हमारी भक्ति के लिए, प्रोग्रेस के लिए बहुत अच्छा है। तो आइए शुरू करते हैं प्रथम श्लोक। तो स्क्रीन पर आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है, गुरु गोष्ठे गोष्ठालयिषु सृजने भूसुरगणे स्वमंत्रे श्री नामना नाम्नि व्रज नवयुग द्वंद्व शरणे सदा दम्द हित्वा कुरु रति अपूर्वि अपूर्वं मतितरा मयि स्वांतर भास्त्रतष्टुभिरावयचे दृष्ट पदः। तो ये फर्स्ट श्लोका है, इस मीटर में इसको गाया जाता है और आप ये देख सकते हैं कि बहुत सुंदर लिखा है। इसमें जो पहला जो श्लोक है उसमें वो बोल रहे हैं कि हे मेरे अबोध अंतरकरण, मेरे प्यारे भैया मन, है ना, क्या बोलते हैं भैया मन, यानी इसको कैसे समझा रहे हैं, है ना। क्या करो तुम कि मैं तुम्हारे चरणों को पकड़कर नम्रता पूर्वक प्रिय वचनों द्वारा यह प्रार्थना करता हूँ, है ना। मैं तुमसे बहुत प्रार्थना करता हूँ भैया मन कि कि तुम सर्वोद्भावेन, जो तुम्हारा दंभ है, फॉल्स ईगो है, उसको त्याग कर तुम क्या करो, अपने श्री गुरुदेव में, श्री ब्रज धाम में, श्री ब्रजवासी जनों में, श्री वैष्णव जनों में, और जो भूमि पर सुर लोग हैं, सुर लोग हैं जैसे ब्राह्मण, उनमें, श्री भगवान के नाम में, व्रज के नित्य नवीन किशोर किशोरी श्री राधा कृष्ण के युगल चरणों में शीघ्र ही नए रत्मयी लोकोत्तर रति का विधान करो, है ना। तो इस तरह से इस श्लोक में ये प्रार्थना कर रहे हैं। तो यहाँ पे इस श्लोक के जो व्याख्या करते समय जो भक्ति विनोद ठाकुर ने अपनी जो टीका लिखी है भजन दर्पण, उसमें उन्होंने इसको और अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो आइए हम इसको देखते हैं कि किस तरह से ये इंग्लिश में भी इसको हम देख लेते हैं ताकि इसका जो मीनिंग है वो हमें क्लियर हो जाए, है ना। तो जो फर्स्ट श्लोक है उसका जो मीनिंग है वो है, O dear brother, O mind, having given up all pride, please develop unprecedented and exclusive attachment to Shri Guru, Shri Vrindavan, the adobe of cow, the devotee resident of Vrindavan, to all the devotees of this planet, to the confidential mantra given by Gurudev, to the holy name of Shri Shri Radha Krishna, and to the process of surrendering to the fresh youthful couple of Vraja, holding your feet, I beseech you with sweet words. है ना। तो मन यहाँ पे मन को क्या कर रहे हैं, शिक्षा दे रहे हैं रूप गोस्वामी। तो वो क्या कह रहे हैं कि भक्ति विनोद ठाकुर जो है एक एक शब्द की व्याख्या की है। तो सबसे पहले जो शब्द आता है वो आता है श्री गुरु, इसमें दिया गया। इसमें पहले, पहले क्या बोला गया है, श्री गुरु। तो इन लोगों को साथ में लेकर हमें भगवान की वंदना करनी है, ठीक है ना। तो पहले कौन होते हैं, गुरु। तो गुरु में यहाँ पे देखिए वर्ड लिखा है गुरु। श्लोका अगर आप देखेंगे तो गुरु है ना, बहुवचन में प्रयोग किया गया है, है ना। तो इसमें देखिएगा कि तीन प्रकार के लोगों का वर्णन है, कनिष्क, मध्यम और उत्तम, है ना। तो यहाँ पे गुरु, गुरु शब्द नहीं बोल के बोला गया है श्लोका में अगर आप देखेगा तो गुरु, गुरु गोष्ठे गोपाल लयेशु। तो यहाँ पे गुरु का मतलब क्या है, बहुवचन, यानी खाली अपने शिक्षा गुरु नहीं, सॉरी अपने दीक्षा गुरु नहीं, बल्कि हमारे शिक्षा गुरु भी, ठीक है ना। तो जब गुरु, गुरु नहीं बोल के गुरु बोला जा रहा है तो इसका मतलब सभी गुरुजन। तो इन यहाँ पे बताते हैं कि सब प्रकार के अनर्थों को पूर्ण रूप से दूर कर, दूर कर श्री कृष्ण संबंध ज्ञान को प्रदान करने वाले हमारे भागवत श्रेष्ठ दीक्षा गुरु एवं श्री श्री राधा कृष्ण युगल के भजन कमरों की शिक्षा देने वाले भागवत श्रेष्ठ शिक्षा गुरु जो हैं, इन दोनों के चरण कमलों को मैं प्रणाम करता कि हे मन, तुम हमेशा हमारे शिक्षा गुरु और दीक्षा गुरु दोनों की शरण ग्रहण करके रहो। समझ में आ गया? इसमें पहले क्या कह रहे हैं? गुरु अपने मन को शिक्षा कर रहे हैं कि तुम जो शिक्षा गुरु और दीक्षा गुरु दोनों दोनों के चरण कमलों में जो है वो रहो और उनकी आज्ञा का पालन करो। इन दोनों को श्री कृष्ण का अभिन्न स्वरूप और अतिशय प्रेपात जानकर प्रीति पूर्वक इनको मनो अभिशिष्ट सेवा करनी चाहिए। समस्त शास्त्रों में श्री गुरुदेव को सर्वदेवमय एवं नित्य भगवत प्रकाश विग्रह माना गया है। अतएव इनमें मनुष्य बुद्धि का कदापि आरोप नहीं करना चाहिए, इनमें सदैव उपास्य भाव रखना चाहिए। समझ में आया क्या बता रहे हैं? ऐसे बता रहे हैं कि ये लोग जो है, गुरु हैं, जो शिक्षा गुरु हैं या गुरु हैं, इनको कभी साधारण नहीं मानना चाहिए। ये कोई साधारण नहीं होते हैं। ये कैसे होते हैं? उपास्य भाव रखना चाहिए। ये भगवान के डायरेक्ट प्रतिनिधि हैं और हमें इनको एज अ भगवान या उपास्य ही मानना चाहिए, ठीक है ना। तो इन दोनों के चरणों में मेरा प्रणाम है। और ये दोनों कैसे हैं? भागवत प्रकाश। क्लियर हो रहा है? तो यहाँ पे जितने भी आठ लोगों के बारे में अभी बताया जा रहा है, जिन जिनको मन, रघुनाथ दास गोस्वामी जो है ये बोल रहे हैं कि हे मन, आप इनकी चरण शरण ग्रहण करो और इनके अनुसार चलो, है ना। तो जब ये, ये बात रघुनाथ दास गोस्वामी कह रहे हैं तो वो ये कहना चाह रहे हैं कि भगवान और भगवान के तदीय दोनों इंक्लूड होते हैं, है ना। ऐसा नहीं कि जब हम कृष्ण बोल रहे हैं, जैसे आपने अभी पढ़ा भक्ति रसामृत सिंधु में कि भगवान कृष्ण का मतलब केवल कृष्ण नहीं होता है, बल्कि क्या होता है, भगवान और उनके तदीय सम्मिलित होते हैं। तो तदीय का मतलब क्या होता है? भगवान का धाम, भगवान का नाम, जैसे गुरु होते हैं, है ना, और धाम होता है, व्रजवासी होते हैं, वैष्णवाज होते हैं, है ना, मंत्र होते हैं, ये सारे चीज भगवान के तदीय होते हैं और ये बिल्कुल भगवान के समान ही होते हैं, है ना। अभिन्नत्व नाम नामिना पढ़ते ना कि नाम कैसा है, नाम चिंतामणि कृष्ण चैतन्य रस्य विग्रह, पुण्य शुद्ध पुण्य शुद्ध नित्य मुक्त अभिन्नत्व नाम नामिना। उसी तरह से जो गुरु जो है वो केवल दीक्षा गुरु के की को नहीं बोला जा रहा है, बल्कि यहाँ पे शिक्षा गुरु को भी रघुनाथ दास गोस्वामी जो है मेंशन कर रहे हैं कि guru include both diksha guru and shiksha guru. Guru and instructing the type of attachment one should develop towards the guru while serving them in clearly explaining in the next verse also.
तो और एक्सप्लेनेशन है, सभी शास्त्रों में भी मेंशन है कि गुरु जो होते हैं वो भागवत परायण होते हैं। तो यहाँ पे जो गुरु होते हैं क्योंकि परंपरा में है इसलिए वो भागवत परायण है, है ना। तो हमारे जो शिक्षा गुरु है वो भी भागवत परायण है। दोनों में, दोनों के प्रति हमारा समर्पण होना चाहिए। तो हे मन, तुम पूरी तरह से उनकी आश्रय ग्रहण करो और उन्होंने जो आदेश दिया है और उन्होंने जो हमारे बुद्धि के विकास के लिए ज्ञान प्रदान किया है उनके हिसाब से हमें रहना चाहिए। ठीक है, तो ये हुआ गुरु, श्री गुरु शब्द का मतलब। फिर उसके बाद बोल रहे हैं श्री व्रज धाम यानी गोष्ठा, है ना। तो गोष्ठ का मतलब होता है कि गोकुल, वृंदावन, नंदगांव, बरसाना, है ना, जा, श्री जावट, श्री गोवर्धन, श्री श्याम कुंड, श्री राधा कुंड आदि ब्रजमंडल के सभी लीला स्थलियां जहां श्री युगल की नित्य लीलाएं होती हैं और उन सबका श्री ब्रजधाम पद से बोध होता है। यानी जब हम धाम कहते हैं श्री ब्रज धाम, तो इनमें ये सारी जो लीला स्थलियां हैं वो आ जाती है, है ना। तो ब्रज धाम में जो प्रीति रखने का जो गुण भाव ये है कि कि कोई कोई ऐसा संदेह कर सकता है कि भगवत भजन में ही शास्त्रों का तात्पर्य है तथा जहां कहीं भी रहकर भजन हो सकता है। फिर ब्रज वास, वास से क्या प्रयोजन है? इसके लिए कहते हैं कि ऐसी विपरीत बुद्धि को छोड़कर व्रज में विशेष अनुराग रखना चाहिए। यदि शरीर के द्वारा व्रज सम, वास संभव नहीं हो तो मन के द्वारा प्रीति पूर्वक व्रज में निवास भजन करना चाहिए। ठीक है ना। तो दूसरा शब्द जो इस्तेमाल है वो है गोष्ठ। तो गोष्ठ का मतलब होता है श्री ब्रज धाम। तो धाम में जब हम भजन करते हैं, धाम में वास करके जब हम भजन करते हैं, तो वो भजन जो है भगवान की प्रीति को बढ़ाने वाला होता है। क्यों? क्योंकि वहां पे भगवान के शुद्ध भक्त निवास करते हैं, है ना। तो उन शुद्ध भक्तों की संगति में, उन शुद्ध गुरु गुरु गुरुओं के गुरु की संगति में हम अपनी भक्ति को इंटेंसिफाई कर सकते हैं, ताकि हम कृष्ण प्रेम की तरफ जाएं। क्योंकि हमने जैसे पहले भी चर्चा की थी भक्ति रसामृत सिंधु में कि जो श्रद्धा है यही गाढ़ होती है, है ना। श्रद्धा और गाढ़ होती है जब हम साधु संग करते हैं, फिर भजन क्रिया के जो अनर्थ है उनको जब ऊपर जाते हैं, फिर अनर्थ निवृत्ति का स्टेज जब हम पार करते हैं तो हमें निष्ठा भक्ति प्राप्त होती है और हमारे अंदर गुण डेवलप होते हैं। तृणादपि सुनीचेना तरोरिवा सही सुना अमानिना मानदेना कीर्तनीय सदा। तो ये दंभ यानी जो फॉल्स ईगो के कारण हम इस जगत में फंसे हुए हैं, इसलिए न तो भगवान में प्रीति है या तो केवल भगवान में प्रीति है, इनमें प्रीति नहीं है। तो इन दंभ के कारण, ये जो हमारी जो फॉल्स प्राइड है, है ना, इसके कारण हम इन सब के प्रति आदर भाव नहीं रख पाते। तो इस श्लोक में जब हम ये पढ़ते हैं कि इन आठ लोगों के साथ हमारी कैसी बुद्धि होनी चाहिए, रति अपूर्वम अतिरम, रति अपूर्वम अतिरम मतलब ये बहुत सुंदर शब्द है। रति अपूर्वम अतिरम का मतलब होता है ऐसा विशेष अनुराग जो पहले नहीं था, हमें ऐसा अनुराग रखना। तो हमें srila prabhupada गुरु जो हमारे जो आचार्य गणों ने भी बताया कि गौड़िया वैष्णव संप्रदाय में भगवान की जो भक्ति में जो प्रीति लक्षण बताए जाते हैं उसका एग्जाम्पल क्या दिया जाता है कि जैसे एक नव युवक एक नव युवती को लव करता है, वैसा अनुराग हमें रखना है, वैसा अनुराग होना चाहिए, है ना। ऐसा नहीं कि बस हम भगवान की भक्ति कर रहे हैं, भगवान से प्रेम कर रहे हैं, नहीं। प्रेम का आकर्षण का लेवल क्या है, जैसे एक नव युवक होता है, पंद्रह सोलह साल का युवक होता है, उसका जो प्रीति होता है अपने प्रियतमा के साथ, वैसा आकर्षण हमें भगवान के प्रति रखना है। तो खाली भगवान के प्रति रखना है नहीं, ये तदीय जो है इनके प्रति भी रखना है। तो श्री धाम, तो श्री धाम का मतलब जितने भी तीर्थ नित्य लीला जहां भगवान ने की है उन सभी स्थलियों में वास कर कर हमें भगवान के नाम की चैंटिंग करनी चाहिए, भक्ति करनी चाहिए और नियमों का पालन करना चाहिए। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। आप देखते हैं इसीलिए iskcon में जगह जगह पे बार बार श्री धाम में, गोवर्धन में, है ना, अभी द्वारिका में रिट्रीट किया था सच्चिदानंद प्रभु ने। तो इस धाम में जब हम रहते हैं तो आप देखते होंगे कि हम माला बहुत आसानी से कर पाते हैं, है ना। हम भगवान के प्रति जो हमारे इंस्ट्रक्शन है या भक्ति है, श्रवणम है, ये बहुत इंटेंसिफाई रहता है, बहुत क्लियर रहता है, बहुत मेडिटेटिव रहता है, है ना। इंस्ट्रक्शन भी हम देख पाते हैं। क्यों? क्योंकि धाम में ये सब अनुराग विशेष रूप से जो है वो उत्साही रूप से हम उसको कर सकते हैं, क्योंकि साधु संग बहुत अच्छा होता है और साथ में धाम का वाइब्रेशन रहता है। तो इसलिए यहाँ पे बोल रहे हैं कि हमें श्री धाम वृंदावन के प्रति भी कैसा अनुराग रखना चाहिए। अब हमें कैसा अनुराग रखना है? रति अपूर्व मतिरम, सबके साथ लग जाएगा, है ना। गुरु में कैसा अनुराग रखना है कि रति अपूर्व मतिरम, यानी पहले कभी ऐसा राग नहीं रहा है, ऐसा राग हमको डेवलप करना है अपने गुरु और शिक्षा गुरु के प्रति। फिर बता रहे व्रज धाम के प्रति, और यहाँ पे एक भाई बहुत से लोग उदास हो जाएंगे। क्यों उदास हो जाएंगे कि सब तो ब्रज धाम में रहते नहीं है, सब धाम वास नहीं कर सकते। तो यहाँ पे सबको धाम सुलभ कराने के लिए आचार्य जो है रघुनाथ दास गोस्वामी कहते हैं कि यदि आप वास नहीं कर सकते तो मन से वहां रहिए, अपने मन से वहां रहिए और वहां पे इस तरह से रखिए अपना विरह कि आपको मन के द्वारा वहां पे रोज वहां पे जाइए, प्रणाम कीजिए और प्रीति पूर्वक वहां पे सोचिए कि हम वहीं पर रहकर भजन कर रहे हैं।
तो इस तरह से हम ब्रजवास कर सकते हैं। अब अभी तो इंटरनेट का जमाना है, तो आप लोग वृंदावन धाम के, मायापुर के और भी जो भगवान के तीर्थ स्थलियां हैं उनके दर्शन करते हुए आप क्या कर सकते हैं, चैंटिंग कर सकते हैं या भक्ति कर सकते हैं, है ना। उन दर्शनों, उनको, उनको वहां पर दर्शन कर सकते हैं, वहां की लीला स्थलियां देख सकते हैं। तो इस तरह से भी हम जो है श्री धाम वृंदावन में वास कर सकते हैं। तो दूसरा शब्द है गोष्ठ, और तीसरा शब्द आता है गोष्ठालीनीय, है ना। देखिए आप श्लोका देखिए फिर से, तो उसमें बताया है कि गोष्ठालयेषु, देखिए यहाँ पे पहले क्या है, गुरु गोष्ठे, फिर गोष्ठालयेषु, है ना। तो गोष्ठालयेषु क्या हुआ, गोष्ठ का मतलब होता है ब्रज, और लयेषु यानी रहने वाले, यानी जो रेसिडेंट्स ऑफ वृंदावन, ब्रजवासी जन, है ना। तो ब्रजवासी जन मतलब क्या होता है कि those who reside in Brajdham for the purpose of pleasing the Lord through devotional service are called Brajvasi. ये बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन कि केवल ब्रज में हर कोई वास करने वाला ब्रजवासी नहीं होता, है ना। जो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो धाम में वास करते हैं और उनके जीवन का एकमात्र लक्ष्य रहता है भगवान की, की प्रेममयी सेवा करना, उनको प्रसन्न करना, वो लोग ब्रजवासी कहलाते हैं, है ना। जो कोई भी नियम का पालन नहीं करते, समस्त प्रकार के पापों में लिप्त होते, वो ब्रजवासी नहीं होते, है ना। तो अगर कोई व्यक्ति बाहर से भी आके धाम वास करता है तो वो ब्रजवासी कब बन सकता है? बहुत से बताया है कि वहां पे जन्म लेने से, है ना, वहां पे विवाह करने से, दीक्षा लेने से, और भी कई प्रोसेसेस करने से वो व्यक्ति ब्रजवासी हो जाता है, ठीक है ना। तो या तो फिर जो वहां पे राग उत्पन्न करके जो ब्रजवासी रह रहे हैं उनका संग करने से भी हम ब्रजवासी जनों का जो है सानिध्य प्राप्त कर सकते हैं। तो हमें बता रहे हैं कि श्री युगल सेवा के लिए जो भक्तजन ब्रज में निवास करते हैं वे शुद्ध भक्त मात्र ब्रजवासी हैं। तो हमेशा हमें सहजिया नहीं हो जाना, सहजियों के प्रति आकर्षण नहीं होना चाहिए। ये जो ये जो हमारा जो मार्गदर्शन लाइन है ये हमेशा याद रखना चाहिए, किसके अंडर में हमको रहना है, किसको हम आपको किस किसके किस किन ब्रजवासी जनों की बात की जा रही है, जो युगल किशोर किशोरी में के, की प्रीति प्रीति में या उनके प्रेम में सेवा को ही अपने जीवन का लक्ष्य मानते हैं, उनकी प्रसन्नता को ही अपना लक्ष्य मानते हैं और जो है सनातन धर्म के अनुसार जीवन जीते हैं, वो लोग ब्रजवासी होते हैं। क्योंकि वो लोग भोग और मोक्ष की बात तो क्या, वैकुंठ की लालसा का भी परित्याग कर श्री श्री राधा कृष्ण के युगल सेवा के लिए शरीर और मन से व्रज में वास करते हैं।
ये बहुत चीजें इसमें सीखने को मिल गई, है ना। तो शुद्ध भक्ति की जब हमने डेफिनेशन पढ़ी थी तो हमने देखा था ज्ञान कर्म आदि अनावृतम, है ना, आनुकूलेन। तो हमने क्या देखा था कि भाव और क्रिया दोनों भगवान के अनुकूल होनी चाहिए, है ना। ऐसा कभी कभी जो होता है कि क्रिया हो सकता है कि अनुकूल ना हो, लेकिन भाव तो निश्चित अनुकूल होना चाहिए। इसका मतलब क्या है कि भक्ति में ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बुक में उर्मिला माता जी भी मेंशन करती हैं कि भक्ति में जो भक्त होता है वो इंस्ट्रक्शन को फॉलो करता है अपना इनर, इनर कोर डेवलप करने के लिए। भक्ति में भाव, हृदय का भाव बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि हृदय के भाव से व्यक्ति जो उसका जो बाह्य भाव है वो दोनों मैच होना चाहिए। यानी जो इंस्ट्रक्शन वो पढ़ रहा है, रिसीव कर रहा है गुरु के द्वारा, उनको वो पूरे हृदय से धारण करता है और अपने आचरण में भी उसको लाता है। वो होते हैं शुद्ध भक्त और शुद्ध भक्ति करने वाले लोग। जिनका एक्सटर्नल और इंटरनल में अंतर होता है उनको मिथ्याचारी कहते हैं। यानी हम बाहर से तो भक्त का वेश धारण कर लेते हैं, तिलक लगा लेते हैं, कंठी माला पहन लेते हैं, वैष्णव ड्रेस पहन लेते हैं, लेकिन अंदर से हम भगवान के इंस्ट्रक्शन को ठीक से फॉलो नहीं करते। वहाँ चलता है या हम केवल अपनी ही आज्ञा के अनुसार, अपनी सुविधा के अनुसार रहते हैं। तो जैसे कि आप सब जानते हैं कि ब्रज में जैसे स्पेशली जब लोग वास करते हैं तो जनरली गुरु को जाके इन्फॉर्म करते हैं, गुरु से पूछ कर वास नहीं करते, इसीलिए उनकी शुद्ध भक्ति नहीं हो पाती, है ना। इसलिए क्योंकि क्या सोचते हैं इसकी कोई इतनी जरूरत नहीं, it's not very important thing, it is very important thing, it's very important thing to inform our authorities. लेकिन हम इनको इंफॉर्मेशन देते हैं सब करने के बाद। That is not Brajvas. This is only your extended form of sense gratification. जैसा कि हमने ईशोपनिषद में पढ़ा है, ईशोपनिषद पढ़ा ना, एक विस्तीर्ण स्वार्थ होता है, है ना। एक स्वार्थ होता है अपने प्रति, अपने परिवार के प्रति, लेकिन एक विस्तीर्ण स्वार्थ भी होता है जब हम देश के प्रति, राष्ट्र के प्रति, समाज के प्रति जब हम कर रहे हैं, दिखाते हैं ये मेरा है, तो वो विस्तीर्ण स्वार्थ आता है। तो ये सब सिद्धांतों को बहुत अच्छे से पढ़ना चाहिए, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो हमारे आचार्य जो हैं, srila prabhupada जो हैं, वो गौड़िया मठ में भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर, भक्ति विनोद ठाकुर, चैतन्य महाप्रभु के थॉट को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। वो भजनानंदी नहीं बनते हैं कि हम ब्रज में अपना एक कोट घर बना लें और रहा करें और किसी से पूछने की जरूरत नहीं है, जस्ट हम रह रहे हैं, अब अपना यहाँ वहाँ सेवा है, ये है, ये दर्शन स्थल, ये दर्शन कर रहे हैं, कुछ नहीं होता उससे।
क्यों? क्योंकि हमारा मूड है, हमारे जो srila prabhupada हैं वो वृंदावन में नहीं रहते, वो वृंदावन से बाहर निकलकर प्रचार करते हैं। तो भगवान को वो भक्त बहुत प्रिय हैं जो भगवान की शिक्षाओं को जन जन में विस्तार करते हैं, बांटते हैं, प्रचार करते हैं, पेन लेते हैं। तो जीवन सार्थक करी कर पर उपकार, जो अपना जीवन भी इनर कोड में भी ये इंस्ट्रक्शन को समझे और फॉलो करते हैं, और क्या करते हैं, उनका इनर और बाह्य बिहेवियर दोनों जो है इक्वल होता है। ये होते हैं ब्रजवासी जन या व्रज में मेंटली वास करना। अगर आप सशरीर नहीं भी हैं तो ये होता है सही रूप से धाम में वास करना। तो अब हमें अपनी अपनी कैटेगरीज जो है वो चेक करनी चाहिए कि हम धाम के प्रति कैसे रखते हैं, हम व्रजवासी के प्रति कैसे रखते हैं, हम गुरु के प्रति कैसे रहते हैं, और हम व्रज धाम के प्रति कैसे हमारा एटीट्यूड है। तो जितनी मात्रा में कर्व बाहर की तरफ है इन सिद्धांतों के, हमें धीरे धीरे इसको कर्व के अंदर करना चाहिए। तो शुद्ध भक्ति की जो डेफिनेशन है, अन्य अभिलाषिता शून्य ज्ञान कर्म आदि अनावृतम आनुकूलेन कृष्ण अनुशीलनम भक्ति। तो हमेशा थॉट चलते रहना चाहिए, है ना, कि ये लोग व्रज सही व्रजवासी हैं जो भगवान की प्रीति के लिए सदैव अपना आचरण करते हैं, उनके जीवन का लक्ष्य होते हैं भगवान, तो उनको व्रजवासी कहा जाता है। ये नहीं कि जो कोई भी रेसिडेंस रह रहे हैं लेकिन वो भगवान की भक्ति नहीं कर रहे, तो क्या करना चाहिए, उन्हें दूर से सम्मान देना चाहिए कि एटलीस्ट वो वहां पे रह रहे हैं, लेकिन उनका संग नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो असली ब्रजवासी नहीं है। तो जो ऐसे ब्रजवासी हैं जिन्होंने, देखिए लिखा है कि ये उत्तम भागवत होते हैं, जिनकी ऐसी मेंटेलिटी होती है, इस मेंटेलिटी के हिसाब से व्रज में वास कर रहे होते हैं, ये उत्तम भागवत भक्त होते हैं, है ना। जैसे कि अभी जो गुरु, शिक्षा गुरु जो होते हैं या वो लोग जो होते हैं वो क्या होते हैं, मध्यम भागवत भक्त होते हैं। और ये जो, जो व्रजवासी जन होते हैं और दीक्षा गुरु होते हैं, ये उत्तम भागवत भक्त होते हैं, है ना। फिर उसके बाद कनिष्क भक्त का भी वर्णन किया गया, जैसे अभी ब्राह्मणों का भी आएगा तो वो कनिष्क भागवत भक्त होते हैं। अभी कनिष्क वो नहीं, कनिष्क भागवत की बात की जा रही है। देखिएगा अभी बहुत सुंदर श्लोक है ये। तो यहाँ पे ये समझ में आ गया, गोष्ठालियन लयिषु, गोष्ठालियन ब्रज जनवासी, कि यहाँ पे और भी लिखा है कि मैं सदाचारी तत्व भगवत भक्त हूँ, उन लोगों में से मैं किसी भी विषय में कम नहीं हूँ। ऐसा दम्भ छोड़कर ब्रजवासी जनों के प्रति प्रीति रखनी चाहिए। यानी कि मैं बहुत बड़ा भक्त हो गया हूँ, तो मैं ब्रज में जाते जाता हूँ, मुझे सब कुछ पता चल गया है, मुझे सब कुछ पता है कहाँ क्या क्या होता है, अब मैं भी उनके समान ही ब्रजवासी हो गया।
<laughs> ऐसा दंभ जो है त्यागना चाहिए, क्योंकि जो व्रजवासी की जो भी कैटेगरी बताई गई है उस कैटेगरी के हिसाब से हम व्रजवासी हैं क्या? <laughs> तो जब ये ये सब मूड बहुत डिफिकल्टी सुदुर्लभा होते हैं ऐसे ब्रजवासी, तो ऐसे ब्रजवासी ऐसे दंभ छोड़कर हमें ब्रजवासी जनों के लिए प्रीति रखनी चाहिए। तो मैंने बताया था इस श्लोक में लिखा है कि क्या बताया है, रति अपूर्वम अतिरम, हर शब्द के साथ जोड़ लीजिए, है ना, श्री गुरु रति अपूर्वम अतिरम, कि ऐसी अब रति डेवलप करनी कि अभी तक जो मैंने रति उत्पन्न की है इससे स्पेशल, इससे स्पेशल जो पहले कभी उत्पन्न नहीं की ऐसी रति उत्पन्न करनी है। और अपने मन को जब आप इंस्ट्रक्शन देंगे तब आपकी चैंटिंग और संबंध ज्ञान और होगा और उससे द्वारा आपका जो भजन है वो बहुत इंटेंसिफाई होगा, मन लगेगा। इसके बाद है नेक्स्ट, वो है सुजन। तो सुजन का मतलब है कि Vaishnavas devotee of the Lord, है ना। तो सुजाना मतलब क्या होता है, वैष्णवा में भी, सॉरी वैष्णवा में बिलोंग टू एनी वैष्णव संप्रदाय। अभी क्या बता रहे हैं कि आप अप व्रजवासी जनों को, है ना, अब क्या बता रहे हैं कि उन सभी सृजन यानी उन सभी वैष्णव को जो बाकी संप्रदाय के भी हैं उनके प्रति भी हमें रिस्पेक्ट फीलिंग होनी चाहिए, है ना। जैसे चार संप्रदाय है ना, कौन बताएगा चार संप्रदाय कौन कौन से हैं? हम्म, यस राजेश्वरी,
मतलब ब्रह्म संप्रदाय, अ, श्री संप्रदाय, रुद्र संप्रदाय और अ,
चार कुमार।
चार कुमार।
हम्म, तो बाकी संप्रदाय के जो भी वैष्णवास हैं, perhaps they may not reside in Vrajdham even in meditation, but still they are bona fide and are devotee of the Supreme Lord Bhagavan. These are the intermediate madhyam भोगत्व devotee. ये भी मध्यम अधिकारी भक्त होते हैं। इनके प्रति भी हमारी जो है रति अपूर्व मतिरम होना चाहिए, उनके प्रति सम्मान होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे बता रहे हैं कि चारों वैष्णव संप्रदाय तथा उनकी शाखाओं के आश्रित सांप्रदायिक भगवत भक्त जन जो स्वरूपतः ब्रजवास नहीं करते और शरीर से ब्रज में निवास करने पर भी ब्रज प्रभाव से श्री श्री राधा कृष्ण युगल की अनुरागमयी सेवा नहीं करते, उन्हें यहाँ सृजन सॉरी सुजन कहा गया है। उनके प्रति भी हेता या भेद दृष्टि छोड़कर श्रद्धा रखनी चाहिए। ये मध्यम भागवत है, ठीक है, क्लियर हो गया, ये मध्यम भागवत है।
है ना। अभी ऊपर क्या बताया था, उत्तम भागवत कौन होते हैं? ब्रजवासी, है ना। और मध्यम भागवत कौन होते हैं? ये जो सुजन होते हैं। तो अपने मन को रूप गोस्वामी क्या शिक्षा दे रहे हैं? पहले गुरु को, यानी शिक्षा गुरु और दीक्षा गुरु दोनों को, फिर गोष्ठ को यानी जो ब्रज धाम को, उनमें विभिन्न लीला स्थलियों में जाके भगवान की भक्ति करनी चाहिए। फिर गोष्ठा लयिषु यानी भगवान के भाग, भागवत जो ब्रजवासी जन है वहां पे जो निवास करते हैं, जो भगवान की प्रीति ही उनके जीवन का लक्ष्य है, ऐसे ब्रजवासी जनों के प्रति भी हमें अनुराग रखना चाहिए। और फिर सुजन यानी जो और भी वैष्णव संप्रदाय के लोग हैं जो नहीं रहते या अनुराग नहीं रखते लेकिन संप्रदाय में है, उनकी भी हमें रेस्पेक्ट एटलीस्ट करनी चाहिए, ठीक है। तो इसका हमेशा ध्यान रखना चाहिए, हमें अपने आचार्यों से ध्यान रखना चाहिए कि रेस्पेक्ट करनी चाहिए, लेकिन संग किससे लेना चाहिए ये इंपॉर्टेंट है, है ना। संग का मतलब होता है गुह्यम आख्याति पृच्छति, ये हमेशा अपने गुरु से लेना चाहिए, अपने सजातीय गुरु, अपने सजातीय गुरु बांधवों से लेना चाहिए। समझ में आ रहा है? हमेशा ये ध्यान रखिएगा, है ना। रेस्पेक्ट करनी है, क्यों? क्योंकि हम कहीं ना कहीं तिरस्कार करते हैं सबका, इसके कारण हमारी शुद्ध भक्ति नहीं आती है। और हम तिरस्कार क्यों करते हैं? अपने फॉल्स ईगो के कारण, दंभ के कारण, अपने दंभ के कारण हम ऐसा करते हैं। इसलिए इसको छोड़ना पड़ेगा, तभी हमारे अंदर सरलता आएगी और हम अपने आप को अपनी सही पोजीशन, तुच्छता के पोजीशन पे समझेंगे, तब तृणादपि भाव डेवलप होगा। अब हम सबकी रिस्पेक्ट कर सकते हैं। तो आप जानते हैं कि रघुनाथ दास गोस्वामी भी एक हजार से ज्यादा वो रोज दंडवत प्रणाम किया करते थे, है ना। वैष्णव को प्रणाम करते थे, तुलसी को प्रणाम करते थे, गोवर्धन को प्रणाम करते थे, गुरुओं को प्रणाम करते थे, धाम को प्रणाम करते थे, ब्रजवासी जन को प्रणाम प्रणाम करते थे, सुजन को प्रणाम करते थे, और एक लाख से ज्यादा माला का जप रोज किया करते थे। <laughs> और उनके जो मेडिटेशन है उसमें वो अष्टकालिक लीलाओं से मानसिक चिंतन किया करते थे, भगवान की अष्टकालिक लीलाओं को। अब आप बताइए, ये थे रघुनाथ दास गोस्वामी, है ना। ठीक है, हम लोग का स्टैंडर्ड वो नहीं, लेकिन हमारे आदर्श के रूप में हम इन सब इन सब आचार्यों को रख सकते हैं और अपने भजन को उन उनके मार्गदर्शन के हिसाब से चला सकते हैं। तो इस तरह से अनुराग होना चाहिए, रति अपूर्व मतिरम, है ना। फिर उसके बाद नेक्स्ट आते हैं भूसुरगण।
कितना सुंदर है, है ना। तो ब्राह्मणास जो है, है ना, जनरली हम लोग ब्राह्मणास के प्रति बहुत रिस्पेक्ट नहीं रखते, कहीं ना कहीं हम एक नेगेटिविटी लेके रहते हैं। तो यहाँ पे बता रहे हैं कि कौन से ब्राह्मण जो वैष्णव, जो, जो वर्णाश्रम धर्म का पालन करते हैं, भगवान में जैसे कि गुरु लोग रति हमारे रखते हैं वैसे नहीं रखते हैं, लेकिन फिर भी भगवान के प्रति वो रति रखते हैं। ऐसे ब्राह्मणों के प्रति रति अपूर्व मतिरम हमारा होना चाहिए। समझ में आ रहा है कौन से ब्राह्मण? जो वर्णाश्रम सिस्टम में हो, सचमुच पालन करते हो। ऐसा नहीं आजकल देखते होंगे ब्राह्मणों को काफी पतन हो चुका है, कोई नियम का पालन नहीं करते, कहीं भी कुछ नहीं करते, ठीक है ना। तो वो ब्राह्मण की बात नहीं कहा जा रही है। यहाँ पे जो भूमि पर जो सुर है, तो जी ब्राह्मण की कितना वैल्यू है, है ना, कि जिस धरती पर जो सुर है यानी देवता है, वो कौन है? ब्राह्मणाज होते हैं, है ना। तो दैव वर्णाश्रम में निष्ठा संपन्न वैष्णव धर्म के शिक्षक ब्राह्मण गण ही भूसुर अर्थात पृथ्वी के देवता हैं। अब देखिए ये कनिष्क भागवत है, ये कनिष्क अधिकारी नहीं, इनको भी भागवत कहा गया है, समझ रहे हैं। ये ब्राह्मण भी जो होते हैं इनमें भी प्रीति रखनी चाहिए। श्रीमद् भागवतम में स्वयं भगवान श्री कृष्ण सम्राट नृप प्रसंग में द्वारका वासियों को समझा रहे हैं कि विप्रम कृता गसमपि नैवं दत्रात मामका ध्वन्तः बहु संपतः वा नमस्कुरुत नित्यशः। श्रीमद् भागवतम 1064-41 में बताया गया कि मेरे प्रियजनों, अपराधी ब्राह्मण से भी द्वेष मत करो, चाहे वो ताड़, ताड़ना करता रहे या श्राप देता रहे, तुम उसे नित्य नमस्कार करते रहो। अतः इनके प्रति द्वेष या अवज्ञा का भाव नहीं रखना चाहिए। देखिए हमारे अंदर ये सब फीलिंग क्यों नहीं आती? अरे वो ये नहीं मानते, वो नहीं मानते, हम बस एक ही कैटेगरी देखते हैं, नियम का पालन करते हैं, नियम का पालन नहीं करते। लेकिन यहाँ पे हम शिष्टाचार डेवलप करने को कहा जा रहा है, है ना। क्यों करा? क्योंकि भगवान के तदीय हैं, अभी पथभ्रष्ट हुए हैं भगवान को भूलने के कारण। लेकिन ये भगवान के विशेष लोग हैं, इनको देवता कहा गया, भूमि का देवता कहा गया। तो अंदर से उनके लिए रिस्पेक्ट होना चाहिए, आदर होना चाहिए, ठीक है ना। रति अपूर्व। लेकिन कौन से भक्तों को के प्रति आदर होना चाहिए या उनसे उनके साथ मिलना जुलना चाहिए? जो वर्णी मैंने बताया दैव वर्णाश्रम जो है उसमें वो निष्ठा रखते हो, है ना, वर्णाश्रम धर्म का पालन करते हो, यानी चार नियम का पालन करते हो वैश्य ब्राह्मण। भगवान की एक नेस्ट की भक्ति नहीं करते हो, बाकी देवी देवताओं की भी भक्ति करते हैं, लेकिन कृष्ण को मानते हो, ऐसे भक्त, है ना, ऐसे भक्तों की हमें भक्ति करनी चाहिए।
फिर उसके बाद आ रहा है, थोड़ा इंग्लिश में इसको पढ़ देते हैं। These are the person who are teachers, priest, intellectuals, scholars, counsellors और healers, and who are firmly firm in the spiritual duty for their occupation and life stages, Varnashram Dharma. Such person also teach the worship, worship of Lord uh, Vaishnava Dharma to the pious person, Varnashram follower, and they are known as junior or Kanishka Bhagavata. So some people say that Srila Raghunath Das Goswami have placed Sujana and Bhus, Bhusurgana in two separate category. है ना, बहुत से लोग कह सकते हैं कि जो देखिए पहले की जो सुजान, सुजना है, सुजना और भूसुरगना, इनकी दो अलग अलग कैटेगरी रखी है, इन दोनों को एक ही कैटेगरी में रख सकते हैं। However if the term Bhusurgana is taken an adjective of the term Sujana, then it will be translated as to all Vaishnava who are also Brahmanas. तो यहाँ पे समझा जैसे कि दो अलग अलग कैटेगरी है और इन दोनों की हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए। इसके बाद आता है स्वमंत्रे। स्वमंत्र मतलब होता है हमारा जो दीक्षा मंत्र है, हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, जो हमारे गुरु दीक्षा गुरु ने हमें प्रदान की है, उस मंत्र के प्रति हमें बहुत ज्यादा जो है रति होनी चाहिए, प्रीति होनी चाहिए। हम कब सुनेंगे, कब हम हरि नाम लेंगे, कब हमें भगवान में आसक्ति होगी, इसके लिए हृदय में रोना चाहिए, अश्रुपात होना चाहिए। और ये बार बार ऐसे लोगों से मिलने की जिज्ञासा होनी चाहिए जिनके पास रति हो। तो this is the spiritual mantra और भाग, भगवान mantra that is bonafide guru gives a part of initiation, है ना। जैसे कि काम गायत्री, स्वमंत्र माने जैसे काम गायत्री, गायत्री मंत्र जो होते हैं यह स्वमंत्र होता है, है ना, दीक्षा मंत्र। एंड श्री हरि नाम, है ना, यानी primary name of supreme personality of Godhead is related to spiritual world and spiritual internal function are named as Shri Hari, Shri Radhakant, Shri Krishna, Shri Govind and so forth. Secondary names such as Pita, Patit Pavan, है ना, Paramatma are related only to material world. One should always take shelter of Lord primary names. तो हरि नाम जो है हरे कृष्णा, देखिए यहाँ पे लिखा है श्री हरि, श्री कृष्ण, गोविंद, गोपीनाथ, राधाकांत, ये भगवान के मुख्य नाम होते हैं, है ना। और जो भगवान के गौड़ नाम मैंने बताया था कि जनरली टू कैटेगरी की जाती है, लेकिन होती तीन कैटेगरी है। एक होता है आ, मुख्य नाम, एक होता है गौड़ नाम और एक होता है माधुर्य नाम।
क्लियर हुआ? तो जो मुख्य नाम होता है, जैसे भगवान के जो मुख्य मुख्य नाम है उनको जब प्रोनाउंस किया जाता है, श्री हरि, श्री कृष्ण, गोविंद, गोपीनाथ, राधाकांत, ये सब, है ना। और उसके बाद जो होते हैं गौड़ नाम होते हैं, जैसे हम बुलाते हैं पतित पावन या परमात्मा या ब्रह्म, ये जो होते हैं ये गौड़ नाम होते हैं। लेकिन जो माधुरी नाम होते हैं वो होता है हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। यहाँ पे हरे यानी श्रीमती राधा रानी, कृष्ण यानी कृष्ण, और जो हरे है उसका मतलब एक और भी है, जो यहाँ पे राम का मतलब क्या है, राधाकांत, यानी राधा, राधा में रमण करने वाले जो कृष्ण है उनको कहते हैं राधाकांत, राधा रमण, तो वो राम है यहाँ पे, है ना। इन सोलह नामाकत नाम मंत्रों को कलयुग का महामंत्र कहा गया था। प्रीति पूर्वक इनका जप और कीर्तन आदि करना चाहिए। तो आपको समझना चाहिए कि हमारे जो आचार्यों ने हमें माधुर्य रस दिया है, है ना, सुप्रीम ये हरे कृष्ण महामंत्र दिया है, और हमें ये कितनी होनी चाहिए, है ना। आचार्य लिखते हैं कि भगवान के खजाने में जो सबसे बहुमूल्य रत्न है वो ये हरि नाम था, और ये हमें चैतन्य महाप्रभु ने प्रदान किया है। तो हम लोग कितने कितने फॉर्चुनेट हैं, कितने भाग्यशाली हैं, हम समझ भी नहीं सकते। तो इसके प्रति हमारी रीति होनी चाहिए। फिर उसके बाद है श्री व्रज नव युवदंत की शरण, यानी अनन्य भाव से श्री श्री राधा युगल किशोर श्री चरण कर्मों का आश्रय ग्रहण करने शरण करते। श्री राधिकाय दासी यदि होए अभिमान, शीघ्र मिलन तब गोकुल कान। भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं one should take shelter exclusively and one pointed one pointedly of Vraj Yug, the divine couple Shri Shri Radha. यानी व्यवसात्मिका बुद्धि होनी चाहिए। कैसी बुद्धि होनी चाहिए भगवान में? व्यवसात्मिक। व्रज नवयुग। फिर उसके बाद नौवा है दंभ छोड़कर, है ना, दंभ हित्वा, गिव अप प्राइड। इसको कोई पढ़िए, दंभ छोड़,
दंभ छोड़ दंभ छोड़कर माया माया छल कपटता अविद्या कटु लता और संकटा आदि को दंभ कहते हैं। भक्तों के अनुशीलन में हाँ कुटिलता कुटिलता और संकटा आदि को हाँ शठता शठता आदि को दंभ कहते हैं।
कुटिल, षट षट षटता षटता षट
भक्ति के अनुशीलन में इष्ट देव की प्रीति वृद्धि के अतिरिक्त मन में किसी प्रकार की दूसरी आशा या कामना होना ही कपटता है। भक्ति साधन में कर सॉरी अतिरिक्त मन में किसी प्रकार की दूसरी आशा या कामना को होना ही कपटता है। भक्ति साधन में कर्म, ज्ञान और योग आदि प्रधानता होने से अविद्या का भाव रहने पर वही माया छिन्नता छन्नता है और इन सब का यत्न पूर्वक परित्याग करना चाहिए। शुद्ध भक्ति का आश्चर्य आश्चर्य लेने से वर्णाश्रम, जड़, लालसा और स्वरूप भ्रम, इन तीनों के संबंध में उत्पन्न होने वाला सभी प्रकार के दंभ दूर हो जाते हैं। हरे कृष्ण।
हाँ तो यहाँ पे देखिए बताया है, माया, छल, कपटता, अविद्या, कुटिलता और शठता, ये सब दंभ होते हैं, ठीक है ना। इंग्लिश में है इसका मीनिंग इल्यूजन या trickery behaviour, ignorance, cheating, not simplicity and deceit और डुप्लिसिटी, कपट है ना, शठता। तो while cultivating pure devotional service, if there is any other motive beside progression in bhakti, then one is engaged in kind of cheating or duplicity. Duplicity का मतलब कहता है कि भक्ति में भगवान का प्रीति न देकर कोई और मोटिव रखना, ये डुप्लिसिटी कहलाता है। यानी अंदर से भाव अलग है और ऊपर से डिवोटी बने हुए हैं। इफ फिलोसॉफिकल डिटैचमेंट और good work for material enjoyment, if philosophical detachment है ना, तो क्या होता है, ये ज्ञान, ज्ञान के लेवल पर आता है। और इसमें क्या होता है, good work for material enjoyment, जब हम इंद्रिय तृप्ति के लिए कार्य करते हैं तो ये माया या कर्म कराता है। Is prominent in the devotional process कि हम भगवान की भक्ति भी क्यों करते हैं, ताकि हमें कुछ प्राप्त हो जाए, भौतिक सुख, है ना। तो जब हम वो करते हैं तो वो जो होता है वो कर्मा हो जाता है। अविद्या मतलब होता है कि जब हमें भगवान की फिलोसफी के बारे में ठीक से पता नहीं होता है, है ना। If any unfavorable mood is present in the development of bhakti, it is dis- disguised from a maya. One must give up all things when one engage in cultivating a pure devotional service. Illusion about duty of occupation and state of life, material desires, the self, God, material energy, life goal, and the process of success will all disappear. जब हम शुद्ध भक्ति करते हैं, शुद्ध भक्तों का एसोसिएशन मिल जाता है भाग्यवश, तो क्या-क्या चीजें जो हमारी जो जड़, जड़ लालसा और स्वरूप भ्रम है हमें, ये सब तीनों जो है निकल जाती, ठीक है ना। जो वर्णाश्रम सिस्टम में रहती है, जड़ लालसा रहती है और स्वरूप भ्रम रहता है, ये शुद्ध भक्तों के एसोसिएशन में शुद्ध भक्ति करने से अपने आप निकल जाती है, यानी दम्भ जो है वो छूट जाता है, है ना। अज्ञानता है या माया में है या छल है, हमारे अंदर कपटता है, कुटिलता है, शठता है, ये सब चीजें जो है छोड़कर हमें भक्ति करनी चाहिए। फिर इसके बाद बता रहे हैं अपूर्वम रति।
आत्मरति ही शुद्ध रहती है जीव स्वरूपतः। The love inherent in the soul is pure love for the Lord. आत्मरति या शुद्ध रति। When that pure love in the conditioned soul come into contact with the dull matter of Maya, it transfer into material nature. तो हमने देखा है कि जो भगवान का शुद्ध प्रेम है, भगवत गीता में भगवान बोलते हैं कि जो प्रेम है यही विकृत होकर काम के रूप में बदल जाता है। In pure Krishna Bhakti, the original internal deeply emotional attachment remain fixed and visible at all time because Shri Krishna is the soul of all soul. तो यहाँ पे बताया गया है कि जीव स्वरूप तक कृष्ण दास है और उनके शुद्ध, उसका जो शुद्ध स्वरूप क्या है कि भगवान के प्रति रति रखना, लेकिन माया के में फंस जाने के कारण क्या उसकी विपरीत बुद्धि हो जाती है और वो माया में लग जाता है। तो शुद्ध भक्त आत्मरति स्थित है, अतः शुद्ध कृष्ण प्रेम भी आत्मरति है, क्योंकि कृष्ण ही सभी आत्माओं के आत्मा है। तो वृद्धावस्था में शुद्ध आत्मरति जितनी अधिक रूप में उदित होती है उतनी अधिक अपूर्वम रति होती है। समझ रहे हैं? आप जितना प्रैक्टिस करेंगे तो लास्ट में आपकी क्या होगा, भगवान के प्रति रति रहेगी, नहीं तो आपका माया के प्रति रति रहेगी। तो अपूर्वम रति है ना, तो भगवान के प्रति रति होनी चाहिए। शीघ्र विधान करो, है ना, इलेवेंथ है शीघ्र विधान करो, ये शब्द आया है। इसका अर्थ है कि अथिरम कुरु, है ना, अथिरम कुरु, मेक इंटेंसिव इंडेवर, अतिशय विधान, है ना। तो इसमें क्या बताया है, enthusiastically feel encouraged to pros-, progress and take full shelter in the devotional path. Do not become com-, uh, complacent, thinking if I am lucky, I will get spiritual success, or if I am not, it is my fortune. Then I may not achieve it. As much as the mercy the Guru Krishna combined with own one endeavor, one get spiritual potency, and much as that spiritual potency manifests, one desire to enjoy the fruitive of own action will be diminished. यहाँ पे क्या बता रहे हैं कि विशेष व्याकुलता के साथ जो है अवलंबन करना चाहिए आत्मरति को, यानी शीघ्रता से इनके प्रति लग जाना चाहिए। इन लोगों की जो ऊपर जो आठों लोगों के बारे में बताया गया है, इनको हमको प्रेम करना चाहिए, इनके प्रति आदर होना चाहिए और अपने दंभ को छोड़ देना चाहिए, है ना। धीरे धीरे ऐसा प्रैक्टिस करना चाहिए। तो यदि हम भाग्यशाली होते हैं तो हम क्या कर सकते हैं, इस बल को प्रखा, अब जो इस भाव को ठीक से प्रकाशित कर सकते हैं। और शुद्ध भक्तों का अगर एसोसिएशन मिल गया तो बहुत तेजी से वैसे वृद्धि हो जाती है। और ऐसा भक्तों के एसोसिएशन में ये दंभ निकल जाएगा। ये बहुत ज्यादा हमें इस पर विश्वास होना चाहिए। तो इस तरह से इस श्लोक में तात्पर्य है कि जब तक भक्त संग के प्रभाव से कर्म वासना क्षीण नहीं होती तब तक श्रद्धा उत्पन्न नहीं हो सकती।
ठीक है, क्लियर हो गया? आगे चलिए। और जब दृढ़ विश्वास श्रद्धा उत्पन्न नहीं होती तब तक हरि कथा, ये याद रखिएगा, हरि कथा में हमारा मन नहीं लगता। तब सोच लीजिए कि हरि कथा में अगर उ-, उबना लगता है, नहीं होता, इसका मतलब कि हमारा श्रद्धा में कमी है, है ना। तो श्रद्धा में क-, कमी होने के कारण हमारी जो हियरिंग प्रोसेस है वो उसमें मन नहीं लगता ज्यादा। तो यहाँ पे बता रहे हैं त-, हरि कथा तथा सदुपदेश श्रवण एवं ग्रहण करने की योग्यता भी नहीं आती यदि श्रद्धा जो है क-, जो नहीं होती। सौभाग्यवश परमार्थी श्रद्धा उत्पन्न होने पर सर्वप्रथम दीक्षा गुरु के शरण होकर युगल मंत्र ग्रहण करो। सबसे पहले क्या करना चाहिए हमें? दीक्षा लेनी चाहिए। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. दीक्षा के बाद शिक्षा प्रोग्राम होना चाहिए, यानी मंत्र मिला है उसको फिर उसके हिसाब से बोलना है। मंत्र लेकर दीक्षा शिक्षा गुरु को आत्मरति द्वारा पूजा करनी चाहिए। गुरुदेव मुनि समझकर केवल सम्मान देकर संतुष्ट ना हो, अपितु परम हितैषी प्राण बंधु मानकर उनकी प्रीति पूर्वक सेवा करनी चाहिए। कनिष्ठ, मध्यम और उत्तम इन त्रिविध वैष्णव का यथायोग सम्मान और प्रीति पूर्वक सेवा सत्कार करना चाहिए। साथ ही श्री गुरु के द्वारा दिया गया मंत्र यानी गायत्री मंत्र, हरि नाम में अनुराग होना चाहिए। ब्रजवासी ब्रजस्थलियों में अनुराग होना चाहिए। और राधा कृष्ण की जो युगल जोड़ी है इनको अपना प्राण समझना चाहिए, इनको ही हमें प्राप्त करना है। तो यहाँ पे एकदम सीधा सीधा मनः शिक्षा में बोल रहे हैं कि यहाँ पे नर नारायण की बात नहीं की जा रही है, यहाँ पे भगवान के द्वारिकाधीश की बात नहीं की जा रही है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि यहाँ पे जो गिरिधारी है, श्री श्री राधा गिरिधारी जो ब्रज में वास करते हैं, उन श्री श्री राधा के चरण, गिरिधारी के चरण कमलों में, उन गोपीनाथ के चरणों में हमें जाना है। जब तक हम भगवान श्री श्री गिरिधारी के चरणों में अगर हम अपना भक्ति नहीं करेंगे, हम वृंदावन नहीं जा पाएंगे, गोकुल नहीं जा पाएंगे। देखिए कितना क्लियर कट बताया है, है ना। Thank you so much. ये पहला श्लोक कंप्लीट हुआ। srila prabhupada की।